हालो टेडर्स विल्कम तो एलाइस ब्लू मैं हो दिपेंगोफ और आज हम देखेंगे कुरूद आयल कहां पे एंटी कर सकता है तो कुरूद आप देख सेकता है है हाई हाई हाय लो बना पेवाट क्यां है हम एक हाई है पोइन का बादने हिर पॉइंत बना बना यह बल्च हो सगजनारि है । इस अब तेख सकता है किया यहांप स्ट्रोंग सपोर्डिण लाइन तो जैसे आप देख सकते हैं, 200 moving average है, exponential, तो exactly यहां से price retrace किया, उसका बद continuous breakout कर दिया, तो breakout करने का बद फिर से market reverse आ गया, कहां पर 200 moving average के आसपास, यहां पर, यहां से फिर से उपर जाने का कसीश कर रहे है, तो आज देख सकते हैं, अगर market यहां पर, तो यहां से क्या हो सकता है, market after break होने का बाद, तो market थोड़ा उपर गया, फिर से नीचे है, तो मुझे लगता है, फिर से थोड़ा बहुत correction दे सकता है, यहां से, तो अगर यहां पर correction हुआ, तो आप यहां से anti कर सकता है, तो around 3770 का आसपास, तो आप enter करेंगे, तो इसका यहां से अगर market यहां से reverse हुआ, तो आपको exactly 3800 का आसपास से market से बाहर आ जाना चाहिए, यहां से future market नीचे आ चाहिए, तो अगर हम इसका अगर range देख सकता है, तो range देखेंगे, तो आप देख सकता है, यहां पर मैंने lower point को मैंने connect करना, करके देखेंगे, जिसी यह lower point था और lower point को connect कर दिया, तो next यह target हमें यहां पर लगाएंगे, तो यहां पर क्यों मैंने लगा दिया, क्योंकि यहां पर भी लगा सकता है, तो यहां से मैंने यह ज़्यादा तास्यस एरिया को मैंने connect करना, कोशिच किया, तो यहां पर अगर market future reverse हो गया, ठीक है, market अभी एक range मे आया, तो यहां से हम अगर बाइल लिया, तो इसका नीचे थोड़ा SL लगेगा, target रहेंगे, 3800 का आसपास, यह target रहेंगे, तो यहां से आपको market निकाल देना चाहिए, अगर इसको breakout कर दिया, तो यहां से हम sell जाएंगे, इसका नीचे around 3740 का नीचे हम sell जाएंगे, और target रह लोगे, हमना अगर वोगे, झालिध टास टे रहेंगे, तो यहां से घर हो दो जो रहेंगे हम जाएंगे था पर सदो बाट ए चॉत- कास्ती हम आसाज़ा है, बार follow देना देना जावत TA से मेंगे कैल वहां भीचे हम नीचे हम अगर दो जाएंगे, जाना जाएंगे, अब update